अगर आप समझदारी से जीना चाहते हैं, तो आपका इस धर्ती से संपर्ख होना चाहिए, जिस पर आप रहते हैं। धर्ती से संपर्ख में बने रहने से स्वास्थ्य की प्रक्रिया पूरी हो सकती है, पूरी तरह से। तो क्या ऐसा करने का कोई तरीका है? हाँ, कुछ खास तरीके हैं जिन से हम ये कर सकते हैं। हम आपको ये चीज उपलब्द कराएंगे, स्वास्थ्य और सेहत के मामले में बहुत से लाब होंगे जो साफ तौर पर देखे जा सकेंगे। स्रिष्टी में भौतेक्ता के सबसे करीब आपका ये शरीर है और ये शरीर धर्ती का ही बस एक टुकड़ा है। आप बस इस धर्ती की एक छोटी सी उपज हैं अभी आप धर्ती की एक छोटी सी उपज हैं जो चारो और उचल कूद रही है कुछ समय बाद आप मिट्टी का एक छोटा सा धेर बन जाएंगे आप खुद को कई मन गणन चीजे मानते होंगे पर वो सच्चाई नहीं है नजाने, नजाने कैसे ये बुनियादी बात की हम उस मिट्टी की एक छोटी सी उपज हैं जिस पर आप अभी बैठे हैं आम तोर पर लोग भूल जाते हैं जब तक हम दफन नहीं हो जाते अगर आप समझदारी से जीना चाहते हैं तो आपका इस धर्ती से संपर्क होना चाहिए जिस पर आप रहते हैं आज क्योंकि हमने एक तरह से ये संपर्क हो दिया है, जीवन अव्यवस्थित हो गया है ये अव्यवस्था बीमारी और कमजोरी को जन दे सकती है और आखिरकार शरीर को ही अस्थिर कर सकती है हमारे सिस्टम में मूल भूत तत्वों की शुद्धता को मजबूत करना बहुत जरूरी है तो क्या इसे करने का कोई तरीका है? हाँ इसके लिए एक विशेश तरीका है जिनसे हम ऐसा कर सकते है हम आपको ये चीज उपलब्द करवाएंगे जिसे ताई मन कहा जाता है यानि कि धर्ती मा ये पांच अलग-अलग पहलूओं का मिश्रण है लग-भग पचास फीस्दी मिट्टी है इसमें कुछ मातरा में हरी मूंग डाल का आटा है और इसमें औरग्यानिक कपूर जैसी चीजे हैं और इसमें थोड़ा सा रीठा पाउडर होता है और इसमें एक और बूटी होती है ये सारी मिली हुई चीजें आप इसे लगा सकते हैं अगर आपके पास समय हो तो इसे करने का सबसे बढ़िया तरीका होगा कि इसे अपने पूरे शरीर पर लगा कर अपने अभ्यास करें और फिर बिना साबुन लगाए सनान कर लें ये साबुन का भी काम करेगा क्योंकि इसमें रीठे का पाउडर और कुछ दूसरे तत्व भी है ये शरीर पर कपूर का भीना सा एहसास छोड़ जाएगा ये कई तरह से स्वास्तिय के लिए बहुत अच्छा है ये आपकी तवचा के रोम छिदरों को खोल देता है अगर आप कम से कम दो से तीन घंटे तक ऐसा करें कोई क्रीम या तेल या कुछ भी न लगाएं क्योंकि तवचा को सांस लेनी होती है सांस केवल नाक से ही नहीं ली जाती तवचा के हर रोम को सांस लेनी होती है जितना अधिक ये शरीर सांस लेता है उतना ही ये आपके आसपास की हर चीज से जुड़ता है और अगर आप शरीर को ज्यादा सांस लेने देंगे तो आपका उर्जा शरीर अच्छे से विक्सित होगा आपको ये बात समझनी चाहिए कि आप इस पर कोई तेज रसायन डालेंगे तो प्रतिरोध की वज़य से रोम छिदर अपने आप बंध हो जाएंगे जब आप साबुन लगाते हैं यही तो होता है रोम बंध हो जाते हैं हाँ अगर ये जरूरी है आपका शरीर कुछ ऐसी हालत में है कि आप साबुन का उपयोग करना चाहते हैं तो ठीक है आपका एकदम कठोर बनना जरूरी नहीं है लेकिन आम तोर पर जागरुक रहना कि कुछ चिपचिपा लगाने से भी रोम छिदर बंध हो जाते हैं किसी भी तरह का केमिकल लगाने से शरीर स्वाभाविक रूप से सिकुड़ता है और बंध हो जाता है ये कुछ समय बात खुल जाएगा लेकिन उस समय बंध हो जाएगा खास तोर पर अगर आप ठंडे पानी से नहा रहे हैं शरीर को खुल जाना चाहिए शरीर को पानी को ग्रहन करना चाहिए और अगर आप इसे साबुन की तरह भी इस्तमाल करें आप इसे जितना चाहे उतना लगा सकते हैं और पानी से इसे धो सकते हैं तब शरीर को जो महसूस होगा उसमें आपको अंतर पता चलेगा जो अपने आप से नहीं, बलकि ये जिस तरह से आपके तत्मों को खोल देता है इसलिए पर अगर ये आपके लिए संभव न हो पाए, आपके पास अपनी साधना के लिए बस कुछ सीमित समय ही है तो जिन जगहों पर आपको ये लगाने की ज़रूरत है, वो है आपके पैरों के तलवे, बहुत ज़रूरी है और आपकी हधेलिया, नाभी के पास, अनाहत चक्र जहां पसलियां मिलती हैं, गले का गड़ा या पूरा गला और माथा, आप सिर्फ यहां लगा सकते हैं या फिर चाहें तो पूरी जगह पर, या अपने पूरे चेहरे पर लगा सकते हैं, अगर आप चाहें तो लेकिन ये सब सुविधा का सवाल है, हो सकता है कि आपको काम पर जाना होता है और आपको लोगों से मिलना होता है, अपने चेहरे पर मिट्टी का लेप लगा कर ये प्रैक्टिकल नहीं होगा, हाला कि आप इसे केवल ऐसे रख सकते हैं, जैसे कि विभूती को लगाया जात है, वैसे ही आप इसे लगा सकते हैं, आप इसे अपनी सुविधा के हिसाब से कीजिए, लेकिन इसे महीने में कम से कम एक बार या हफते में एक बार या जितनी बार हो सके, उतना करने में कोई नुकसान नहीं है, पुरे शरीर में ऐसा करने में, अगर आप चंद्रमा के चक स्वास्थिया और सेहत की दृष्टी से बिहद लाब होंगे जो साफ तोर पर देखे जा सकेंगे